हेलो दोस्तों, फिर से एक बार आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में career bhai में। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि एक data analyst की salary कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों बाकायदा आपको जो है वो एक जॉब सर्चिंग वेबसाइट के ऊपर लेके जाऊंगा, वहां पर दिखाऊंगा कि data analyst के लिए जो रिक्वायरमेंट्स आ रही है उनको कितनी salary ऑफर की जा रही है, कम से कम कितनी दिखाई दे रही है, ज़्यादा से ज़्यादा कितनी दिखाई दे रही है और कौन से कौन से शहरों में कितनी कितनी salary जो है वो ऑफ़र की जा रही है। क्योंकि आपको तो पता है कि अलग-अलग शहरों में जो है वो अलग-अलग salary ऑफ़र की जा सकती है वहाँ के डिमांड या ओवरऑल जो स्ट्रक्चर है उसके हिसाब से। तो दोस्तों वो सब कुछ आपको बताऊंगा, उसके लिए मुझे आपको लेके जाना पड़ेगा मेरे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। लेकिन मोबाइल स्क्रीन के ऊपर जाने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इंतज़ार किस बात का है, इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने data analyst job जो है वो मुंबई के अंदर सर्च किए हुए हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पहला रिक्वायरमेंट है, लेकिन इन्होंने अपना जो है वो salary कितना दे सकते हैं ये डिस्क्लोज़ नहीं किया है। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं दस हज़ार से पंद्रह हज़ार प्रति माह यहाँ पर ऑफ़र किया जा रहा है। ये देखिए एम I S analyst बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार तक की ऑफ़र की जा रही है salary. यहाँ पर भी है पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये। Data analyst इन गोरेगांव, तो यहाँ पर पैंतीस हज़ार से लेकर के चालीस हज़ार तक ऑफ़र किए जा रहे हैं। लेकिन रिक्वायरमेंट देखिए, data analyst के तौर पर तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब आपको पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये का पैकेज मिल रहा है। यहाँ पर देखिए दस हज़ार से लेकर के पच्चीस हज़ार रुपये तक, यहाँ पर दो साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। यहाँ पर देखिए पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार ऑफ़र किया जा रहा है। तो एक अगर आप पकड़ कर चलें तो मुंबई के अंदर जो यहाँ पर पोस्टिंग किए गए हैं वो यहाँ पर दस हज़ार रुपये मिनिमम तो दे रहे हैं और मैक्सिमम जो है वो आपके एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो ये देखिए data analyst आर पाइथन, तो यहाँ पर एक लाख अस्सी हज़ार से लेकर के दो लाख रुपए पर ईयर दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए junior data analyst remote India, तो ये छः लाख नौ सौ तैंतीस रुपये से लेकर के दस लाख रुपए पर ईयर तक देने के लिए तैयार हैं। तो दोस्तों ये वेरी करता है आपका जो एक्सपीरियंस लेवल है, किस तरीके का काम है, क्या वो रिमोट प्लेस से काम करने वाली चीज़ है, बहुत ज़्यादा घूमना पड़ता है, तो उसके अंदर इंसेंटिव वगैरह भी ऐड हो जाते हैं। यहाँ पर देखिए data analyst चालीस हज़ार से सत्तर हज़ार रुपये तक भी ऑफ़र किए जा रहे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से जो है वो मुंबई के अंदर आप पोस्टिंग देख सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं शहर बदल दूँ, यहाँ पर मुंबई की जगह पे पुणे डाल देते हैं, क्योंकि पुणे के अंदर भी बहुत बड़ा IT sector है।
तो ये देखिए यहाँ पर पुणे का पहला जो आया है पच्चीस हज़ार से लेकर के पैंतीस हज़ार यहाँ पर है। यहाँ पर मार्केट रिसर्च analyst पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार रुपये, रिसर्च analyst अठारह हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये। ये देखिए data analyst फ्रेशर तो एक लाख अस्सी हज़ार से लेकर के दो लाख पचास हज़ार रुपये पर महीना दे सकते हैं। यहाँ पर देखिए data analyst के लिए ग्यारह लाख रुपए पर ईयर का भी ऑफ़र दिया गया है। यहाँ पर एक लाख चौवालीस हज़ार पर ईयर का भी ऑफ़र है। तो यहाँ पर भी अगर आप देखें तो ऐसे ही पंद्रह से लेकर के मुझे लगता है कि बीस के बीच में यहाँ पर ऑफ़र किया जा रहा है पुणे के अंदर। ये एक बेसिक हम पकड़ करके चल सकते हैं, पंद्रह से बीस, उससे ऊपर भी जा सकता है, आप ऊपर की भी देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए पैंतीस है, यहाँ पर तीस है, लेकिन अगर मैं कम से कम आपको बताऊँ तो पंद्रह तो आपको मिलने ही चाहिए। तो ये पुणे की यहाँ पर सिचुएशन है। अब अगर मैं और एक आपको चेंज करके दिखाऊं, हम चलते हैं बैंगलोर के अंदर, क्योंकि बैंगलोर के अंदर भी बड़ा आईटी सेक्टर है। तो अभी फ़िलहाल बैंगलोर के अंदर सिर्फ एक ही जॉब दिखाई दे रहा है हमको, ज़्यादा जॉब्स दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो यहाँ पर data analyst यहाँ से चेंज करके हम दिल्ली डाल के देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए दिल्ली का आ गया है पच्चीस से बयालीस हज़ार, यहाँ पर आठ लाख से दस लाख रुपए पर ईयर का भी पैकेज दिखाई दे रहा है। यहाँ पर देखिए पचास हज़ार पर मंथ का भी पैकेज है, मतलब ऑफ़र किया जा रहा है। लेकिन आपको बता दूं कि ये जो बड़े-बड़े अमाउंट्स आपको दिख रहे हैं वो लोग आपसे उतना ही ज़्यादा एक्सपीरियंस भी एक्सपेक्ट करते हैं। अगर आपका उतना एक्सपीरियंस नहीं है तो यही अमाउंट नीचे भी जा सकता है। ये देखिए रिसर्च analyst एक लाख से चार लाख पर ईयर। ये देखिए data analyst पंद्रह हज़ार से तीस हज़ार रुपये, यहाँ पर टोटल वर्क एक्सपीरियंस एक साल का प्रेफर किया जा रहा है। तो दिल्ली के अंदर जो है वो उस हिसाब से ज़्यादा दिखाई दे रहा है, एक रेंज जो हम कहें तो वो ज़्यादा दिखाई दे रहा है। खैर ये हर एक शहर के अनुसार अलग होता है, जहाँ पर data analyst बहुत ज़्यादा हो, जो आसानी से मिल सकते हैं, जहाँ जिस स्टेट के अंदर, जिस शहर के अंदर, वहाँ पर ऑब्वियसली जो सैलरीज़ हैं वो कम होंगी। जहाँ पर कम मिलते हैं ऐसे प्रोफेशनल्स तो वहाँ पर सैलरीज ज़्यादा होंगी। तो दिल्ली के अंदर अच्छे यहाँ पर ओपनिंग्स दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से अगर हम चले कानपुर, तो कानपुर के अंदर कोई भी यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो फ़िलहाल मैंने आपको दिल्ली, पुणे और मुंबई के दिखाए हैं। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।